आगे बढ़ते हैं और खबरों वाले शेयर्स बाजार बंद होने के बाद नंबर्स कौन से आए ये सारे के सारे समझते हैं। बताने के लिए हमारे साथ शरद जुड़ गए हैं। शरद, शुरुआत तो आप आईटीसी से ही करेंगे क्योंकि नंबर्स कितने अच्छे आते हुए दिखे, हर लिहाज से काफी पॉजिटिव सेट ऑफ नंबर्स दिखे।
जी बिल्कुल, एक सरप्राइज नंबर्स है। ओवरऑल अच्छे नतीजे देखने को मिले हैं। रेवेन्यू जो है अनुमान से बेहतर आया है और आप देखा जाए तो पैट और मार्जिन्स ये इनलाइन रहे हैं एस्टिमेट्स के। इंपॉर्टेंट बात ये है कि यहाँ पे जो आंकड़े बहुत इंटरेस्टिंग दिखने मिले हैं, लेकिन जो सिगरेट वॉल्यूम्स का ग्रोथ है वो नाइन से लेकर टेन परसेंट तक है और ये अनुमान के मुताबिक है और टुवर्ड्स द हायर बैंड है। तो इस पे जो है ऑफकोर्स सिगरेट सेगमेंट ने भी अच्छा आउट परफॉर्मेंस दिया है, डिमांड भी प्री पैंडमिक लेवल से टच कर गई है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो उनके अन्य अदर बिजनेस कैटेगरीज है उनमें भी एक अच्छा ग्रोथ देखने मिला है। चौथे तिमाही में जो उनकी एग्री बिजनेस होती है जहाँ पे वीट, राइस और ऐसे करके इवन लीफ टोबैको के एक्सपोर्ट्स ये बहुत शानदार आए हैं, बहुत अच्छे लगे हैं। डोमेस्टिक लेजर और वेडिंग सेगमेंट के कारण जो उनके होटल बिजनेस है वहाँ पे भी जो ग्रोथ अच्छा आया। अब याद रखिए उनकी बेस लो थी तो एक अच्छा ग्रोथ देखने मिल रहा है। और इसके अलावा पेपर, जो अभी पेपर स्टॉक्स में भी तेज़ी चल रही है और इनके भी एक पेपर डिवीजन है पेपर बोर्ड की और, और इवन क्राफ्ट पेपर की, ये सारे सेगमेंट्स में जो है एक अच्छा परफॉर्मेंस आईटीसी ने दिया है। तो ऑफकोर्स कह सकते हैं कि बहुत स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स है। और अगर आप देखें आईटीसी के स्टॉक के रनअप अगर उनको कंपेयर करें पीएस के साथ तो इस साल जो है बहुत स्ट्रॉन्ग आउट परफॉर्मेंस दिया गया है। तो आईटीसी वुड बी रियली जो है आज फोकस में रहने वाला है और दिन के ट्रेड में, और ऑफकोर्स एफएमसीजी स्टॉक्स में भी जो है देखा जाएगा क्या मूवमेंट देखने मिलता है।
डेफिनेटली। तो कैश मार्केट के स्टॉक्स फिर कौन से हैं जिनके नंबर्स आते हुए दिखे, बताएं।
जी बिल्कुल, वायदे बाजार और कैश मार्केट में सबसे पहले Pidilite है। ऑफकोर्स वीक नंबर्स आए हैं क्योंकि वैम प्राइजेज होती है, जो इनकी जो रॉ मटेरियल प्राइजेज होती है उसमें ओवरऑल देखा जाए तो आप कह सकते हैं कि बढ़त देखने मिली है और मार्जिन्स में प्रेशर देखने मिला। 460 बेसिस पॉइंट्स का गिरावट ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, तो स्टॉक जो है थोड़ी प्रेशर में आ सकती है। लुपिन भी जो है इसी जो है ट्रेंड में चल रहा है, जहां पे आप देख सकते हैं मार्जिन जो है बारह परसेंट गिर चुका है और जो रेवेन्यू है वो लगभग सपाट रहा है, तीन परसेंट का ही मिनिमम ग्रोथ हुआ है। तो ऑफकोर्स लुपिन में भी जो है एक प्रेशर देखने मिल सकता है। रत्नामणि मेटल्स लेकिन एक अच्छा स्टॉक है, यहाँ पे जो है बहुत स्ट्रॉन्ग नंबर्स देखने मिले, सबसे बेस्ट क्वार्टरली परफॉर्मेंस कहेंगे। ऑर्डर बुक भी स्ट्रॉन्ग आया है और आय में चालीस परसेंट का इजाफा हुआ है। श्याम मेटालिक्स में भी एक सरप्राइजिंगली अच्छे सेट ऑफ नंबर्स आए हैं, टॉप लाइन में अच्छा ग्रोथ है लगभग बाईस परसेंट का और पैट में भी जो है ग्यारह परसेंट का उछाल देखने मिला है। मैनेजमेंट कमेंट्री जो है थोड़ी स्ट्रांग रही है। Indraprastha gas largely inline set of numbers आए हैं, पर हाँ इनके आंकड़े जो है सीक्वेंशियली देखते हैं हम लोग और लगभग नौ परसेंट का ग्रोथ आय में देखने मिला है। जेके लक्ष्मी सीमेंट और सीमेंट स्टॉक्स में भी जो वॉल्यूम ग्रोथ देखने मिल रही है, हालांकि प्राइसिंग प्रेशर अभी भी है, लेकिन देख सकते हैं कि रेवेन्यू में लगभग तेरह परसेंट का उछाल देखने मिला है। मणप्पुरम फाइनेंस के लेकिन सरप्राइजिंगली वीक नतीजे देखने मिले हैं। तो आपके जो नेट इंटरेस्ट इनकम होते हैं कैलकुलेटेड बेसिस पे वो पंद्रह परसेंट गिर चुका है और पैट में भी जो आप कहें तो पैट में भी जो है गिरावट देखने मिला, वो ऑलमोस्ट तीस परसेंट से ज़्यादा पैट में गिरावट देखने मिला। फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज़ के बारे में बात करते हैं, यहाँ पे भी जो है आंकड़े थोड़े कमज़ोर हैं, रेवेन्यू लगभग 28 परसेंट गिर चुका है, ये बहुत बड़ा आंकड़ा है। और पैट में भी जो है हालांकि थोड़ी सी वन ऑफ हुई है तो उसके कारण जो एक ग्रोथ देखने मिला है ऑलमोस्ट 65 परसेंट का। और आखिर में जो है पेपर स्टॉक्स के बारे में बात कर रहे थे आईटीसी का, अब तमिलनाडु न्यूज़पेपर प्रिंट भी फोकस में रहेगा। जेके पेपर कल अच्छे नतीजे लाए थे और यहाँ पे भी स्टॉक में जो है रेवेन्यू में लगभग 22 परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है। तो ओवरऑल देखा जाए तो पेपर स्टॉक्स और या आईटीसी का पेपर डिवीजन ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं, तो ऑफकोर्स इन्हें भी हम जो है अपने रडार में आज रखने वाले हैं।
ओके, साथ ही शरद, ट्रिगर्स, खबरें कौन सी हैं जिस पर नजर रखनी चाहिए आज के लिए?
जी, सबसे पहले तो आई थिंक एविएशन जो सेक्टर है वहाँ पे बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है। सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ इंटरग्लोब एविएशन से। यहाँ पे जो उनके रोनोजॉय दत्ता जो उनके सीईओ हैं वो अब जो है अपने पोस्ट से जो है स्टेप डाउन करने वाले हैं 30 सितंबर से, और पीटर एल्बार्स को जो है नए सीईओ बनेंगे। और पीटर एल्बार्स जो है एक्स सीईओ है आपके जो डच की जो नेशनल एयरलाइंस है केएलएम एयरलाइंस, उसके सीईओ हैं। तो ये बहुत एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। और हाल ही में दो तीन और पॉइंट्स मैं बताता हूँ कि अकासा को जो है उनको फ्लाइट शेयरिंग कोड मिल गई है, जेट एयरवेज की मैंडेटरी फ्लाइंग टेस्ट कंप्लीट हो गई है। इस साल आई मीन इस हफ्ते जो है उन्हें लाइसेंस मिल सकता है फ्लाइंग का फिर से। एंड ऑफ कोर्स जो है आप गो फर्स्ट की आईपीओ भी थोड़ी प्रीपोन की जा रही है, तो एविएशन सेक्टर में बहुत इंटरेस्ट रहेगा और आज सारे एविएशन स्टॉक्स फोकस में रहेंगे। एंड्योरेंस टेक जो है पहली बार ईवी सेगमेंट में अब फोरे कर रही है और लगभग पूरे 100 percent stakes Maxwell energy system में लेने वाली है 308 करोड़ रुपए में। हालांकि वैल्यूएशंस देखा जाए एक्विजिशंस का तो एक प्रीमियम पे हुआ है जो 15 टाइम्स एफ वाई ट्वेंटी सेल्स पे, तो ऑफकोर्स स्टॉक जो है आज फोकस में रहेगा। बीपीसीएल में रिपोर्ट्स आ रही है कि बीपीसीएल जो है अपने पेटकेम प्लांट्स मध्य प्रदेश में एक्सपैंड करने वाले हैं और ये जो होगा एक टाइप से कह सकते हैं, एक टाइप से कह सकते हैं कि पार्ट सेल हो रही थी जो बीपीसीएल में नहीं हो रही थी, डाइवेस्टमेंट अब नहीं हो रही थी, तो उसके बाद ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। अदानी एंटरप्राइजेस भी है हेल्थ इंडस्ट्री में अब घुस रहे हैं, हेल्थ वेंचर्स में जहाँ पे हेल्थ केयर रिलेटेड एक्टिविटीज़ करेंगे, तो ऑफकोर्स अदानी एंटरप्राइजेस फोकस में रहेगा। पावर ग्रिड ने भी जो है एक बिड जीता है उत्तर प्रदेश के ट्रांसमिशन लाइंस का। और आईआरबी इंफ्रा उनको एक फाइनेंशियल क्लोजर आई है हैम प्रोजेक्ट की और इस कॉस्ट है प्रोजेक्ट का लगभग 909 करोड़ रुपए। और आखिर में रत्नामणि मेटल्स और ट्यूब्स फिर से फोकस में रहेगा क्योंकि दो न्यूज़ आए हैं। सबसे पहला है कि बोर्ड ने जो है बोनस इश्यू होती है, आप वन इस टू टू अगर आप दो शेयर होल्ड करते तो एक शेयर आपको बोनस में मिलेगा और एक फंड रेजिंग का भी अनाउंसमेंट किया है। तो ऑफकोर्स ये स्टॉक जो है हमारे रडार में रहने वाला है आज।
डेफिनेटली शरद, शुक्रिया आपका ये सारी की सारी खबरें और साथ ही रिजल्ट्स हमें बताने के लिए। एविएशन स्पेस खास तौर से फोकस में रहेगी क्योंकि एक के बाद एक एविएशन से जुड़ी कंपनियों में खबरों का सिलसिला, इसी के चलते आज एविएशन स्पेस पर भी नजर रखेगा। और साथ ही ऑफकोर्स आईटीसी के काफ़ी दमदार नंबर्स आते हुए दिखे हैं, जेके लक्ष्मी सीमेंट के भी नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं। इन तमाम कंपनियों के परफॉर्मेंस पर आज नजर रखनी चाहिए। और।